Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है Study Glows पर और मैं हूं आपका दोस्त दीपक। आज है 26 जुलाई और बहुत ही बेहतरीन मंडे की शुरुआत हम लोग करते हैं बहुत ही बेहतरीन मोटिवेशनल कोट के साथ। यहां पर सारा खेल जो है वो आपकी सोच का है। आप उस लक्ष्य को, टारगेट को किस तरीके से लेते हैं, क्या आपने जो सपना देखा है वो रोजाना के रूटीन फॉलो करने से क्या वो पूरा हो जाएगा? तो यहां पर कोट आप लोगों के लिए है, सोचा है तो पूरा होगा, बस शुरू आज से करना होगा। तुझे दुनिया से बाद में पहले खुद से लड़ना होगा। खुद से लड़ने का मीन्स है ऐसा नहीं कि दो चांटे लगाओ, ऐसा नहीं करना है। जो टाइम टेबल, जो शेड्यूल आप लोगों ने फिक्स किया है, क्या उसे आप लोग कंप्लीट कर पा रहे हैं? जो डेली टारगेट्स है, वीकली टारगेट्स हैं, वो क्या आप लोगों ने कंप्लीट किए हैं? और यदि नहीं कर पा रहे हैं तो पहले ये लड़ाई आप लोगों को खुद से लड़नी पड़ेगी और उसके बाद जो है वो आप लोग दुनिया से लड़ पाएंगे। तो जो सोचा है वो पूरा करना है तो आप लोगों को आज से ही अपने आप से लड़ना होगा और जो भी आप लोग पाना चाहते हैं उसके लिए एक शेड्यूल जो है उसको कंप्लीट करना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Ssc gd के courses जो है वो लॉन्च कर दिए गए हैं, लाइव बैचेस यहाँ पे आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं और बहुत ही बेहतरीन Study Glows का Telegram channel जो है उसको आज ही आप लोग सब्सक्राइब कीजिए और वहां पर स्पेशल जो पीडीएफ्स हैं वो आप लोगों को मिल जाएंगी। इसके साथ में ही Study Glows की जो लर्निंग ऐप है उसको आप लोग डाउनलोड कीजिए, वहां पर बहुत ही बेहतरीन Personality Development के courses आप लोगों के लिए अवेलेबल रहेंगे। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, जो भी आपकी क्वेरीज हो वो मुझे पूछ सकते हैं। इसके साथ में ही आपकी, जो भी क्वेरीज हो, Feedback हो, वो मुझे यहाँ पे पूछिए। लेक्चर की pdf आप लोगों को Telegram channel के ऊपर अवेलेबल करवा दी जाएगी विथ आंसर्स, और जो भी क्वेश्चन हम लोग करते हैं उसका क्विज अवेलेबल रहता है Telegram channel के ऊपर। और आप लोगों के लिए, केवल और केवल आप लोगों के लिए, क्योंकि आप जो है वो मेरे प्यारे स्टूडेंट्स हैं, इसीलिए टॉप 50 जो क्वेश्चंस हैं जिनको हम लोगों ने संडे को कवर किया है उसका एक स्पेशल क्विज जो है वो अवेलेबल है, ठीक है। और आज आप लोग याद रखिएगा, आप लोगों के लिए एक स्पेशल लेक्चर लेके आ रहा हूं जो कि अपॉइंटमेंट्स के ऊपर रहेगा। 2021 के अंदर जो स्पेशल अपॉइंटमेंट रहे हैं, इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स रहे हैं, उनके लिए एक लेक्चर लेके आ रहा हूं, क्योंकि आप लोगों की डिमांड थी कि सर अपॉइंटमेंट्स का एक लेक्चर लेके आइए। चलिए शुरू करते हैं 26 जुलाई के बहुत ही बेहतरीन Current affairs को। दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड स्टील जो ब्रिज है वो निर्मित किया गया है। किसके द्वारा निर्मित किया गया है अभी हम लोग सीखते हैं। सबसे पहले आप लोग ये समझिए कि थ्री डी का मीन्स क्या है। देखिए डी का मीन्स यहां पर है डायमेंशन और थ्री का मीन्स है तीन।
जब भी हम किसी भी प्रोडक्ट है, कोई भी ऑब्जेक्ट है, इसको तीन डायमेंशन से देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये कोई ब्रिज हमारे पास में है, यदि हम लोग इस पिक्चर को मूव करके इसके पीछे की तरफ पूरा इसको घुमाकर देख सकें तो उसे हम लोग कहते हैं थ्री डी। जैसे हम लोग मैथमेटिकल के अंदर एक्सेस यूज करते हैं तो वो होते हैं एक्स, फिर होते हैं वाई और फिर होता है जेड। तो तीनों जो एक्सेस हैं वो पूरा मिलकर थ्री डी व्यू कहलाता है। ठीक है, अब फिर थ्री डी ऑब्जेक्ट का हम लोगों को क्या करना है, उसका प्रिंट करना है और उसके अंदर स्टील का मटेरियल यूज लिया गया है और वो क्या है, एक ब्रिज है। तो तीन वर्ड्स का यहाँ पे कॉम्बिनेशन है। एम्स्टर्डम जो है, एम्स्टर्डम यहाँ पर इसकी शुरुआत की गई है, इस ब्रिज को यहाँ पर बनाया गया है। बनने की प्रक्रिया जो है वो आप लोग यहाँ पे समझिए। यहाँ पे देखिए काफी बड़ा ब्रिज है और ये बड़ा ब्रिज जो है ये केवल एक बार में नहीं बना है, इसके कई छोटे-छोटे पार्ट जो है उसको असेंबल करके बनाया गया है। लेकिन आप लोगों को पिक्चर देख के लग रहा होगा कि ये पॉसिबल कैसे है कि हम लोग प्रिंटर की मदद से एक ब्रिज को कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट इमेज यहां पर ये देखिए आप, इसमें ये जो पाइप्स आप लोगों को ऊपर दिख रही हैं, इसमें से ये मटेरियल जो है वो इस मशीन के थ्रू यहां पर एक के ऊपर एक लेयर जो है वो क्रिएट करता हुआ जा रहा है। अब ये मशीन जो है ये कोडेड मशीन है, इसमें पहले से ही कोडिंग कर दी गई है और उसी कोडिंग के अकॉर्डिंग ये क्या कर रहा है, इसके ऊपर लेयर बाय लेयर जो है इसको बनाता जा रहा है। सेकंड पिक्चर में हम लोग यहां पर आते हैं कि चाहे कितने से टिपिकल से टिपिकल यहां पे कोई भी डिजाइन हो, उसको लेयर बाय लेयर जो है वो ये डिजाइन करता जाता है, जिससे पूरा कंप्लीट बन जाता है। दो आप लोग समझ चुके हैं, थर्ड पर अब आइए। अब यहां पर आप लोग देखिए कि एक थ्रेड का यूज किया गया है, धागे का यूज किया गया है इस डिजाइन को बनाने के लिए। बेसिकली ये जो मशीन है ऊपर आप लोग देख रहे हैं, इसमें धागा जो है वो पहले से ही फिट कर दिया गया है, रस्सी इसके अंदर पहले से ही डाल दी गई है और डिजाइन की कोडिंग जो है उसको यहां पर फिक्स कर दिया गया है और जैसे जैसे वो कोडिंग आगे चलती जाती है वैसे वैसे डिजाइन जो है वो बनती जाती है। अब शायद आप लोगों की समझ में आ रहा होगा, जैसे मान लीजिए कि हमने इसको कई पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है ब्रिज को। अब सबसे पहले हम लोग इस पार्ट को डिजाइन करेंगे, फिर इसको करेंगे, फिर इसको करेंगे और धीरे धीरे जो है लेयर बाय लेयर ये सारे पार्ट डिजाइन होंगे और उसके बाद में सभी को असेंबल कर दिया जाएगा। तो शायद आप लोग इस चीज को समझ गए होंगे कि थ्री डी प्रिंटिंग की मदद से कैसे हम लोग बड़े से बड़ा प्रोडक्ट जो है उसको मैन्युफैक्चर कर लेते हैं। तो यहां पर विश्व का सबसे पहला थ्री डी प्रिंटेड ब्रिज जो है वो बनाया गया, आप लोग देख सकते हैं एम्स्टर्डम के अंदर। और ये कहां स्थित है, ये जो एम्स्टर्डम है, ये जो यानी कि ये जो ब्रिज बनाया गया है ये कैनाल है, यहां पर ये स्थित है। इस कैनाल का नाम आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं और 15 जुलाई को इसको शुरू भी कर दिया गया था। तो ऐसे टिपिकल जो टास्क होते हैं, इसका स्ट्रक्चर जो होते हैं, उनको थ्री डी प्रिंटिंग की मदद से बना लिया जाता है। चलिए यहां पे हम लोग देख सकते हैं कि नीदरलैंड जो है नीदरलैंड की कैपिटल है एम्स्टर्डम और वहीं पर इसको बनाया गया है। अब ये स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है। यहाँ पे आप लोग समझिए कि स्टेनलेस स्टील क्या होता है। स्टेनलेस का मीन समझिए कि स्टेनलेस का मीन्स वो होता है जहाँ पर हम किसी प्रोडक्ट पर यदि कोई वजन डालते हैं तो उसको वो वजन कैरी कर सकता है और यही प्रोडक्ट जो है वो यदि स्टील से बन जाता है तो उसको हम लोग स्टेनलेस स्टील कहते हैं। लेकिन जब भी आयरन के अंदर, यहाँ पर देखिए हमारे पास में आयरन है और आयरन के अंदर जब कार्बन की मात्रा को बढ़ा दिया जाता है और फिर उसको फर्निश किया जाता है, उसको ब्रश किया जाता है, तो उससे क्या बनता है, उससे बनता है स्टील। तो बेसिकली इसका जो रॉ मटेरियल है वो आयरन ही रहता है, लेकिन कार्बन की मात्रा बढ़ाने पर फिर इसको स्टील के अंदर कन्वर्ट कर दिया जाता है। और इसका जो वजन है वजन है वो आप लोग देख रहे हैं 4500 किलोग्राम जो है वो इसका वजन है। तो ये काफी अच्छा इनिशिएटिव है। कई बार घर जो है वो भी बनाए जाते हैं थ्री डी प्रिंटिंग की मदद से। और इसकी जो मेजरिंग है वो आप लोग देख सकते हैं 40 फुट के आसपास में है, 12 मीटर यहाँ पर जो है। इसके साथ में यहाँ पर सेंसर्स भी लगे हैं। सेंसर्स क्यों लगाए गए हैं? क्योंकि मान लीजिए कि कल को कोई डैमेज होता है तो डैमेज होने पर इसकी सारी जो खबर है वो डिटेक्ट की जा सके। सेंसर जो है वो सारा इसको डिटेक्ट कर लेंगे। Will aid researchers at the Imperial College London in measuring, monitoring and analyzing the performance of the bridge. तो ये जो सेंसर्स हैं ये क्या करेंगे, इसका परफॉर्मेंस बार-बार मेजर करते चलेंगे। चलिए, किस राज्य की सरकार ने दलित बंधु योजना जो है ये पहली दलित सशक्तिकरण के लिए, एम्पावर करने के लिए पहली योजना है और तेलंगाना गवर्नमेंट के द्वारा ऐसा किया गया है। अच्छा, इस देखिए दलित जो शब्द है इसका मीन्स क्या होता है ये किसी को भी नहीं पता है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इसको डिफाइन नहीं किया गया है। आर्टिकल 17 की यदि हम लोग बात करें तो अनुच्छेद 17 जो है वो अनटचेबिलिटी के बारे में बात करता है, तो कहीं ना कहीं हम जो है वो थोड़ा सा इससे रिलेट भी कर सकते हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कई अपनी डेफिनेशंस के अंदर यह बताया है कि जब किसी व्यक्ति पर जन्म के आधार पर बाय बॉर्न जो है वो उस पर सोशल बाउंडेशंस लगा दी जाती हैं, सामाजिक बंधन उस पर इंप्लीमेंट कर दी जाते हैं, जिससे उसका डेवलपमेंट जो है, विकास, चाहे वो इकोनॉमिकली हो, पॉलिटिकल हो या फिर सोशली हो, उसका विकास नहीं हो पाता। और इस कंडीशन को कहा जाता है कि वो जो है वो अनटचेबिलिटी का शिकार हो गया है, अस्पृश्यता का शिकार हो गया है। यदि आप लोग पेपर्स को देखेंगे, UPSC के पेपर्स को, वहाँ पर 2019 का आप लोग पेपर देखिएगा, उस पेपर के अंदर आर्टिकल 17 से यही क्वेश्चन पूछा हुआ है एक स्टेटमेंट के अंदर कि ये जो वर्ड है अनटचेबिलिटी या दलित जो वर्ड है, क्या इसको कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर डिफाइन किया गया है? तो कहीं भी इसको डिफाइन नहीं किया गया है। इसमें क्या होगा कि जो भी दलित हैं पहले तो चीज ये है कि बेसिकली दलित को आइडेंटिफाई कैसे किया जाएगा, तो ये जो है वो एक डिफिकल्ट टास्क है दलित को आइडेंटिफाई करना। अच्छा, आप देखिए कि किसी व्यक्ति को दलित कहेंगे तो क्या वो समाज के अंदर एक अपना निम्न औहदा फील नहीं करेगा? इसका मतलब है कि आपने उस चीज को डिवाइड कर दिया है। ऐसी योजनाएं जो हैं वो कहीं ना कहीं पार्टीशन की तरफ, मतलब छोटे जो स्टेट्स हैं, ठीक है, स्टेट्स के अंदर कहीं ना कहीं ग्रुपिंग की तरफ इंडिकेशन करते हैं। लेकिन अब दूसरा इसका पहलू भी है। दूसरा पहलू यह है कि उनकी जो गिरती हुई स्थिति है उसको उठाना भी जरूरी है और उसी स्थिति को उठाने के लिए ऐसी योजनाएं जो है वो लेके लाई जाती हैं। मैं कहीं पर भी इसके विरोध में नहीं हूं, लेकिन ध्यान रखिए कि हम लोगों को बात करनी है हर चीज के पॉजिटिव और नेगेटिव कॉज के बारे में, क्योंकि एग्जाम में हमसे यही तो एक्सपेक्ट किया जाता है। तो फिर यहां पर आप लोग देखिए कि हर व्यक्ति के अकाउंट के अंदर 10 लाख रुपए जो हैं वो ट्रांसफर किए जाएंगे स्पेशल कंडीशंस के ऊपर। तेलंगाना की यदि हम लोग बात करें तो तेलंगाना एक ऐसा स्टेट है जो कि चारों तरफ से कैसा है, लैंडलॉक एक स्टेट है। इसकी स्थापना जो है वो 2 जून 2014 को की गई थी कृष्णा आयोग की सिफारिश पर। उस आयोग के अंदर, उस कमीशन के अंदर 5 सदस्य थे जो कि 2010 में गठित किया गया था। उसमें यह कहा गया था कि 10 वर्ष तक, अगले 10 साल तक, मतलब 2024 तक आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की कंबाइंड जो कैपिटल है वो रहेगी हैदराबाद। तो हैदराबाद जो है वो तेलंगाना की कैपिटल है, लेकिन आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या बन चुकी है, वो बन चुकी है अमरावती। ठीक है, देखिए आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य था। इसकी जो भाषा थी तेलुगु भाषा के आधार पर यह बना था और इसकी जो कैपिटल बनाई गई थी वो थी कर्नूल। कर्नूल इसकी कैपिटल को बनाया गया था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि लगभग 1200 करोड़ रुपए जो है अक्रॉस स्टेट वो इसमें क्या किए जाएंगे, इंप्लीमेंट किए जाएंगे। अब यहां पर beneficiaries family will get financial help of 10 lakhs, तो जो फैमिली है उसको 10 लाख रुपए तक की मदद दी जाएगी। Actually the Telangana government is going to launch a special scheme for empowerment of the Dalits of the state. अच्छी बात है, बहुत बढ़िया बात है, क्योंकि जो व्यक्ति पॉवर्टी लाइन के नीचे है, बिलो पॉवर्टी लाइन है, तो कहीं ना कहीं उनके सोशल और इकोनॉमिकली जो हालात हैं, लेवल्स जो हैं, उनको उठाने का समय है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। भारत में किस मंत्रालय की संयुक्त सचिव, जॉइंट सेक्रेटरी हैं रश्मि रंजन दास को यूनाइटेड नेशंस के अंदर जो टैक्स कमेटी है उसमें नियुक्त किया गया है। तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर अभी ये वर्क कर रही हैं और यहां पर इनका वर्क क्या रहेगा कि जितने भी डेवलपिंग नेशंस हैं, विकासशील देश, देखिए कंट्री जो है पहले इनको तीन पार्ट में डिवाइड किया जाता था कंट्रीज को, ठीक है, कौन कौन सा है, एक तो है डेवलप्ड नेशंस जिसको हम लोग कहते हैं विकसित राष्ट्र, फिर है डेवलपिंग नेशन विकासशील राष्ट्र, और थर्ड कैटेगरी में आते थे अल्प अल्प विकसित देश। तो ये थर्ड कैटेगरी जो है अल्प विकसित देश वाली वो हटा दी गई है। अब केवल दो ही यहाँ पर कैटेगरी है, एक तो डेवलप्ड नेशन और एक है डेवलपिंग नेशन, ठीक है। चलिए देखिए, डेवलप्ड नेशन हम लोग किसको कहते हैं कि जितनी भी सुविधाएं होती हैं, जितनी भी फैसिलिटीज हैं, वो हर व्यक्ति तक पहुंच चुकी हैं। तो यहां पर केवल क्वालिटेटिव की बात की जाती है, नॉट क्वांटिटेटिव। जबकि जितने भी डेवलपिंग नेशंस हैं वहां पर क्वांटिटेटिव डेवलपमेंट की बात की जाती है कंपेयर टू क्वालिटेटिव की, क्योंकि वहां पर जनसंख्या ज्यादा रहती है, वहां पर ज्यादा क्वांटिटी होगी तो वो ज्यादा जनसंख्या को कवर कर पाएंगे, इसलिए डेवलपिंग नेशंस क्वांटिटी पर ज्यादा बिलीव करते हैं कंपेयर टू क्वालिटेटिव, ठीक है। तो यहां पर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर ज्वाइंट सेक्रेटरी हैं रश्मि रंजन दास, और इनको ही क्या किया गया है, अपॉइंट किया गया है, और इनका अपॉइंटमेंट जो है वो 2021 से 2025 तक है, ठीक है। और यूनाइटेड नेशंस टैक्स कमेटी के अंदर तो जितने भी डेवलपिंग नेशंस हैं उनके थ्रू जो टैक्स आता है किसी अदर कंट्री के अंदर या उन कंट्रीज के अंदर आता है, तो उसके लिए क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस होने चाहिए, इनका ये वर्क रहेगा। भारत के किस राज्य के अधिकारियों ने ट्रांसजेंडर कॉलेज के छात्रों के लिए विश्वविद्यालय में प्रवेश के लिए आयु सीमा जो है, एज लिमिट, उसको हटा दिया है? तो ऐसा करने वाला स्टेट केरला ही हो सकता है, क्योंकि वहां पर लिटरेसी रेट ज्यादा है और अदर स्टेट जो हैं वो कम इनिशिएटिव लेते हैं टुवर्ड टू ट्रांसजेंडर्स। मैक्सिमम जो है वो हम लोग देखते हैं जितने भी लिटरेसी रेट अच्छी वाले जो स्टेट्स हैं वहां पर हम लोग ऐसी जो इनिशिएटिव हैं वो देखने को मिलते हैं। दूसरे स्टेट्स को भी ऐसा करना जरूरी है, मतलब उनको भी ऐसा कुछ करना चाहिए। हम लोग बात करें कि ट्रांसजेंडर क्या होता है, बेसिकली एलजीबीटी, ठीक है। तो जब एलजीबीटी समुदाय की कम्युनिटी की बात की जाती है तो यहाँ पर टी का मीन्स ही क्या है, ट्रांसजेंडर है, जिसने अपना लिंग जो है वो परिवर्तन करवा लिया है from one to another sex के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर एज लिमिट जो है वो इनके लिए हटा दी गई है, तो आप किसी भी उम्र के अंदर ये प्रवेश कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं केरला अथॉरिटीज है recently remove the age limit of transgender college students to enter the university, ठीक है। तो काफी अच्छा इनिशिएटिव है। तो Kerala was the first state in India to announce the transgender coverage in the year of 2015। तो केरल ऐसा पहला क्या बना था, राज्य भी बना था। चलिए, टोक्यो ओलंपिक 2021 का शुभंकर जो है वो क्या बना है, रिसेंटली आपको पता होगा कि शुभंकर जो है वो ए और बी दोनों आंसर जो है यहाँ पर करेक्ट है, मतलब डी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। शुभंकर मैस्कॉट जो है वो यहाँ पर बनाया गया है और दोनों है, ठीक है। तो यहाँ पर जो इंडिगो ब्लू कलर पैटर्न जो है वो इसमें यूज किया गया है और इनके जो पर्टिकुलर मीन्स भी होते हैं। देखिए जापान की यदि हम लोग बात करें तो जापान की राजधानी टोक्यो के अंदर 23 जुलाई से 8 अगस्त तक ओलंपिक जो है इनको ऑर्गेनाइज किया गया है वहां पर। और मीराबाई चानू, अभी हम लोग क्वेश्चन भी लेने वाले हैं, उन्होंने वहां पर सिल्वर मेडल भी जीत लिया है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे।
2020 टोक्यो ओलंपिक खेलों में ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय मीराबाई चानू बन गई हैं। वेट लिफ्टिंग इन्होंने किया है और इन्होंने सिल्वर मेडल इसके अंदर जीता है। मणिपुर से इनका संबंध है, मणिपुर से इनका संबंध है और मणिपुर जो है वो जाना जाता है अपने एक नेशनल पार्क के लिए जिसका नाम है केबुल लामजाओ। नाम याद रखिएगा, केबुल लामजाओ। केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है जो कि भारत का या हम लोग कहें विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क है। और ये कौन सी झील पर, ये है लोकटक। लोकटक जो झील है, लेक है, उस पर तैरता हुआ एक नेशनल पार्क है। चलिए मीराबाई चानू के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। मीराबाई चानू जो हैं, इनका संबंध कौन से उससे है, स्टेट से है, मणिपुर से इनका संबंध है, इम्फाल उसकी कैपिटल है। 1994 का इनका बर्थ है। काफी कम उम्र के अंदर इन्होंने बहुत ही बेहतरीन जो है वो इंडिया के लिए काम किया है। सिल्वर मेडल इन्होंने जीत लिया है 2020 के टोक्यो ओलंपिक्स के अंदर और इनकी जो कैटेगरी है वो है वुमेन्स की 49 केजी इनकी कैटेगरी के अंदर, ठीक है। अब यहां पर देखिए कि वेट जो है 49 केजी और इवेंट है 49 केजी, ठीक है। अवार्ड्स मिले इनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, इसके साथ में पद्मश्री जो है वो भी इनको मिल चुका है। गोल्ड मेडल जो है वो जीत चुकी हैं 2018 कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर 48 केजी कैटेगरी के अंदर। और कर्णम मल्लेश्वरी के बाद दूसरी ऐसी वेट लिफ्टर है जिन्होंने ओलंपिक के अंदर ये मेडल जीता है, ठीक है। तो आप लोग जरूर याद रखिएगा मीराबाई चानू के बारे में। यूनेस्को ने हाल ही में किस स्थान को विश्व धरोहर सूची से हटा दिया है? तो रिसेंटली जो है लिवरपूल को इस कैटेगरी से हटा दिया गया है। हटाया क्यों है? क्योंकि कोई भी जो विश्व धरोहर सूची की लिस्ट में होता है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में होता है, तो उस कंडीशन के अंदर उसको सारा जो है वो मेंटेन करना पड़ता है, ठीक है। जैसे हम लोग कहें कि टूरिस्ट के लिए आपको सब फैसिलिटी जो है वो प्रोवाइड करानी पड़ती है, तो कहीं ना कहीं चाइना के द्वारा इस मीटिंग को यहां पर क्या किया गया था, इस मीटिंग को हेड किया गया था और वहां पर तेरह सदस्यों की कमेटी के द्वारा यह डिसाइड किया गया कि जो लिवरपूल है इसको क्या कर दिया जाए, उस हेरिटेज लिस्ट से हटा दिया जाए, क्योंकि इसने पूरा जो डिग्निटी है उसको मेंटेन नहीं किया है। हर चीज को मेंटेन करना पड़ता है। जैसे मैं आप लोगों को बताऊं एग्जाम्पल, ताजमहल की हम लोग बात करें तो ताजमहल से लेकर 1.5 किलोमीटर के एरिया तक वो जो स्टेट गवर्नमेंट है, मतलब यूपी की जो गवर्नमेंट है, उनको पूरा साफ सफाई का खर्च जो है, पूरा साफ सफाई वहां पर रखनी पड़ती है। और जिस परिस्थिति में इसको हेरिटेज अनाउंस किया गया था उसी स्थिति के अंदर इसको वर्षों तक रखना पड़ता है, तभी जाकर ये इस लिस्ट में होती है, नहीं तो फिर इस लिस्ट से हटा दिया जाता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे, जानते हैं हम लोग इसके बारे में। यहाँ पे देखिए आप लोग, चाइना के द्वारा ये तेरह सदस्यीय डेलीगेट जो है कमेटी, इसके अंदर ये डिसीजन जो है वो लिया गया है, टू थर्ड मेजोरिटी से डिसीजन लिया गया है। यूनेस्को की हम लोग बात करें तो United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, ये इसका फुल फॉर्म है। इसके यदि हम लोग हेडक्वार्टर्स की बात करें तो पेरिस फ्रांस के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। हेड जो है वो कौन है, ऑड्रे अजोले, याद रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट है। फाउंड किया गया था 16 नवंबर 1945 को लंदन यूनाइटेड किंगडम के अंदर। चलिए भारत की सबसे उम्रदराज छात्रा भागीरथी अम्मा, जिनका 107 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है, किस राज्य की निवासी थी? तो ये केरल राज्य की निवासी थी। मतलब इनसे सीखने के लिए बहुत कुछ है। यहां तक कि जब इनकी उम्र 105 साल हो गई तब भी ये लिटरेसी का एग्जाम दे रही हैं, एग्जाम्स के अंदर बैठ रही हैं। तो पीछे आप लोग बच्चे देख सकते हैं इनके पीछे, तो बच्चों के साथ ये एग्जाम दे रही है 105 साल की उम्र में, और 107 साल की उम्र में हेल्थ प्रॉब्लम्स के कारण इनका क्या हो चुका है, इनका निधन हो चुका है। और नरेंद्र मोदी मतलब प्राइम मिनिस्टर जो हैं, इन्होंने भी इनका जो डेडिकेशन था टुवर्ड टू स्टडीज उसको काफी अप्रिशिएट भी किया है। चलिए यहां आप लोग देख सकते हैं कि बाकायदा ट्वीट भी जो था वो इसके लिए किया गया था। ये तो बहुत ही मतलब ये कह सकते हैं कि एक पढ़ने का एक जज्बा था ये, और आप लोगों को पढ़ने के लिए कहा जाए तो मुश्किल से चार घंटे आप लोगों से लगातार ना पढ़ा जाए, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग। हाल ही में जी ट्वेंटी पर्यावरण मंत्रियों की बैठक कहां आयोजित की गई है? तो रिसेंटली ये आयोजित जापान के अंदर की गई है। सबसे पहले हम लोग बात करें जी ट्वेंटी की, तो जी का मीन्स है ग्रुप और ट्वेंटी का मीन्स है बीस देश है इसके अंदर। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं कि जी ट्वेंटी और जी सेवन के अंदर डिफरेंस क्या है, ग्रुप ट्वेंटी और ग्रुप सेवन के अंदर क्या डिफरेंस होता है। जी सेवन जो है वो डेवलप्ड नेशंस का ग्रुप है, ठीक है, और इसमें एकमात्र देश जो है वो कौन सा है, वो है जापान जी सेवन के अंदर। फिर इसके अंदर जी सेवन ग्रुप के अंदर एक देश और है जिसका नाम है इटली, और इटली वो पहला देश था जिसने चाइना की बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो परियोजना है इसको क्या किया था, ज्वाइन किया था, ठीक है। जी ट्वेंटी की यदि हम लोग बात करें तो जी ट्वेंटी डेवलपिंग नेशंस का एक ग्रुप है और उसके अंदर यूरोपियन नेशन, यूरोपियन यूनियन जो है वो भी शामिल होता है। तो जापान के द्वारा इन पर्यावरण मंत्रियों की बैठक जो है वो आयोजित की जाएगी, उसकी अध्यक्षता भी की जाएगी। जापान की यदि हम लोग बात करें तो जापान चार द्वीपों से मिलकर बना है, होकाइडो, होन्शू, शिकोकू और क्यूशू, ठीक है। होकाइडो, होन्शू, शिकोकू और क्यूशू। तो ये होन्शू द्वीप है, यहीं पर जापान की राजधानी क्या स्थित है, टोक्यो स्थित है। होन्शू द्वीप पर ही 6 अगस्त 1945 को 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर बम गिराया गया था, जबकि होकाइडो, होन्शू, शिकोकू और क्यूशू जो द्वीप है, क्यूशू, इस क्यूशू द्वीप पर ही क्या गिराया गया था, 9 अगस्त 1945 को बम गिराया गया था नागासाकी के ऊपर, ठीक है। इनके नाम थे क्या, लिटिल बॉय और फैट बॉय, ये भी आप लोग जरूर याद रखिएगा। तो हम लोग बात करें जी ट्वेंटी की तो 19 तो इसमें कंट्रीज है और यूरोपियन यूनियन जो है वो भी इसके अंदर मेंबर है, एस्टेब्लिशमेंट है इसका 16 सितंबर 1999। इंडिया जो है वो पार्ट है जी ट्वेंटी का, जबकि जी सेवन का पार्ट नहीं है इंडिया। फिर भी जी सेवन की मीटिंग के अंदर इंडिया को वहां पर इनवाइट किया गया था, ये भी आप लोग जरूर याद रखना। इसकी फर्स्ट कॉन्फ्रेंस जो है वो 14-15 नवंबर 2008 को ये हेल्ड की गई थी, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है वो UPSC के अंदर आ चुका है एज ए स्टेटमेंट। सत्रह सत्रहवीं जो थी वो जी ट्वेंटी कॉन्फ्रेंस 2022 के अंदर इंडोनेशिया के अंदर।
आयोजित की जाएगी। और ये महत्वपूर्ण है 2023 के अंदर, मतलब अगले साल जो है वो इंडिया के अंदर आयोजित की जाएगी। मतलब पहले 2022 में ये होनी थी, लेकिन उसको क्या कर दिया गया, एक्सटेंड कर दिया गया पेंडेमिक के कारण 2023 के अंदर, क्योंकि 2022 के अंदर भारत जो है वो अपनी स्वतंत्रता की 75वीं वर्षगांठ मनाने जा रहा है। रग्बी विश्व कप 2021 का आयोजन किस देश में होगा? तो इंग्लैंड के अंदर रग्बी जो वर्ल्ड कप है इसका आयोजन किया जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं the 2021 rugby league world cup will be the 16th standing of the Rugby League World Cup and will be held in England between 23rd of October and 27th of November। ठीक है, तो ये डेट्स भी यहाँ पर है। 16 टीम जो है वो इसमें पार्टिसिपेट करेंगी। हाल ही में किस राज्य की पैराशूटर रुबीना फ्रांसिस ने पेरू इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है? तो ये कहाँ की है? ये है मध्य प्रदेश की। और 10 मीटर एयर राइफल जो है, 10 मीटर एयर राइफल, उसके अंदर इन्होंने ये क्या जीता है, मेडल जीता है, गोल्ड मेडल। ठीक है, एक और हैं जो कि इंडिया के लिए खेलती हैं जिनका नाम है अपूर्वी चंदेला। अपूर्वी चंदेला जो है इनका संबंध कौन से स्टेट से है? तो वो है राजस्थान से इनका संबंध है। और ये भी 10 मीटर एयर राइफल जो है वो खेल खेलती है और काफी सारे मेडल जो है इन्होंने इंडिया के लिए जीते हैं। मध्य प्रदेश की यदि हम लोग बात करें तो इंडिया का टाइगर स्टेट इसे कहा जाता है। पूरे भारत के 2967 जो टाइगर्स हैं इनमें से इनमें से 20% जो टाइगर्स हैं वो पाए जाते हैं कहां पर, मध्य प्रदेश। और ये हो जाएगा 526। देखिए मध्य प्रदेश के अंदर एक कूनो नेशनल पार्क है। कूनो नेशनल पार्क के अंदर अफ्रीका से ही क्या किए जाएंगे, यहां पर जो चीता हैं इनको ट्रांसफर किया जाएगा। तो कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के अंदर स्थित है, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। बिहार के लिए हम लोग बात करें तो बायोफ्यूल जो नीति है, या हम लोग कहें कि इथेनॉल जो नीति है वो लागू करने वाला पहला जो स्टेट है वो बिहार है। और इंडिया जस्टिस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा महिला पुलिस अधिकारी जो है वो बिहार के अंदर ही शामिल है। चलिए 10 मीटर एयर पिस्टल जो है वो खेलती हैं। और यहां पर देखिए मैंने इसको थोड़ा सा हाईलाइट कर दिया है कि मोटर मैकेनिक हैं इनके फादर। देखिए वो कहता है ना कि आ, जो पूत के पैर हैं वो पालने में ही दिख जाते हैं, तो वो आदमी कितना आगे जाने वाला है तो वो यहीं से बैकग्राउंड से पता चल जाता है कि वो आगे कितना मेहनत करके आगे बढ़ जाएगा। तो जिस इंसान, जो इंसान अपने बैकग्राउंड को देखते हुए आगे बढ़ता है तो वो कभी पीछे मुड़ने का नाम नहीं लेता और वो जिंदगी के अंदर जरूर सफलता पाता है। तो जो भी आ, इनके जीवन में परेशानियां रहती हैं तो उन्हीं को देखकर ये लोग आगे बढ़ते हैं। चलिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि रुबीना ने ईयर 2017 के अंदर वर्ल्ड रिकॉर्ड जो था वो भी कायम किया था और इससे पहले भी कई रिकॉर्ड जो है वो भी इनके नाम हैं।
ठीक है, ये ट्वीट आप लोग देख सकते हैं, कॉन्ग्रेचुलेशन वगैरह सब कुछ है इसके अंदर, बहुत ही बेहतरीन इन्होंने काम किया है। हाल ही में अनुवांशिक रूप से संशोधित गोल्डन राइस के व्यावसायिक उत्पादन को मंजूरी देने वाला पहला देश जो है वो फिलीपींस बन गया है। देखिए बात है गोल्डन राइस, तो गोल्डन राइस जो है इनको जेनेटिकली मॉडिफाइड जो फसलें हैं उनके अंदर ये काउंट किए जाएंगे। बेसिकली मान लीजिए कि हमारे पास में दो फसल है, दोनों चावल की फसल है, एक चावल के दाने जो है उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ज्यादा है और दूसरा जो चावल है उसकी लेंथ जो है वो काफी अच्छी है। तो हम लोग चाहते हैं कि एक ऐसा नया चावल इजाद किया जाए जिसकी लेंथ भी अच्छी हो और कार्बोहाइड्रेट की मात्रा भी उसमें ज्यादा हो। तो इसीलिए उनको मॉडिफाइड करके एक नई किस्म जो है वो तैयार की जाएगी, उसे ही कहा जाएगा जेनेटिकली मॉडिफाइड किस्म कहा जाएगा। और गोल्डन राइस जो है ये सबसे पहले कहां पर इसका कमर्शियल यूज किया जाएगा, प्रोडक्शन किया जाएगा, फिलीपींस के अंदर इसका प्रोडक्शन किया जाएगा। फिलीपींस की कैपिटल है मनीला और मनीला के अंदर ही क्या है, विश्व चावल अनुसंधान केंद्र है। ठीक है, तो यहां पर गोल्डन राइस आप लोग याद कर रहे हैं तो ये भी याद कर लीजिए कि विश्व चावल अनुसंधान केंद्र जो है रिसर्च इंस्टीट्यूट, वो भी कहां पर स्थित है, मनीला के अंदर ही स्थित है। एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय जो है वो भी कहां पर स्थित है, फिलीपींस की राजधानी मनीला के अंदर। देखिए प्रीलिम्स के लिए मैं आप लोगों को एक फैक्ट बताता हूं, किसी भी स्टेटमेंट के अंदर यदि वाटर से रिलेटेड या फिर बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड, ठीक है, या फिर सॉइल से रिलेटेड कोई स्टेटमेंट आता है और उसमें कहता है कि इनसे रिलेटेड कोई भी योजना है, कोई भी काम है, वो एडीबी ने कहा किया है, तो हमेशा उस स्टेटमेंट को करेक्ट मानना, कभी भी वो स्टेटमेंट गलत होता ही नहीं है। 99% स्टेटमेंट वो हमेशा सही ही माना जाता है। ठीक है, कैपिटल आप लोग देख सकते हैं मनीला है और यहां पर ही विश्व का सबसे गहरा गर्त जो है जिसको कहा जाता है मेरियाना ट्रेंच, जिसकी गहराई 11,022 मीटर है, वो भी फिलीपींस के बिल्कुल नजदीक ही स्थित है। तो लुजोन द्वीप यहाँ पर स्थित है, विसायस जो है वो द्वीप स्थित है, मिंडोनाओ ये भी द्वीप यहाँ पर स्थित है। प्रेसिडेंट काफी इंपॉर्टेंट है, रॉड्रिगो दुतर्ते जो है वो यहाँ के प्रेसिडेंट है। करेंसी देखिए फिलिपाइन पैसो जो है वो यहाँ की करेंसी है। हाल ही में किस राज्य ने अंडर ग्रेजुएट कोर्स में एनसीसी को वैकल्पिक विषय के रूप में शामिल किया है? तो मेघालय के द्वारा ये बहुत ही बेहतरीन नेशनल कैडेट कॉर्प जो है एक एक तरीके से ऑप्शनल सब्जेक्ट जो है वो यहाँ पर शामिल किया गया है। जबकि होता क्या है कि अलग से कोर्स करना पड़ता है एनसीसी का और फिर उसके बाद में स्टडीज के साथ में इसको करना पड़ता है, तो अलग से एनसीसी का कोर्स अवेलेबल नहीं रहता इंस्टीट्यूट्स के अंदर, कॉलेजेस के अंदर, तो वहां पर अब जो है मेघालय के अंदर अलग से कोर्स वहां पर अवेलेबल करवा दिया जाएगा। तो एनसीसी की फुल फॉर्म क्या है, नेशनल कैडेट कॉर्पोरेट। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। यहाँ पे मेघालय के बारे में आप लोग देखिए, 21 जनवरी 1972 को इसका एस्टेब्लिशमेंट किया गया था। शिलोंग इसकी कैपिटल है और सत्यपाल मलिक जो है वो यहाँ के गवर्नर हैं। हम लोग बात करें कॉनराड शर्मा यहाँ के क्या है, संगमा यहाँ के क्या है, सीएम हैं। और चीफ जस्टिस कौन है, विश्वनाथ जो है वो यहाँ के चीफ जस्टिस ऑफ मेघालय है। चलिए, आयकर दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो 24 जुलाई को इनकम टैक्स डे मनाया जाता है। देखिए, इनकम टैक्स जो है वो डायरेक्ट टैक्सेस के अंदर आते हैं, ठीक है। इनकम टैक्स जो है वो डायरेक्ट टैक्सेस के अंदर आते हैं और इनडायरेक्ट टैक्सेस के अंदर क्या आता है, जैसे आप लोग जो वेट देते हैं या फिर मान लीजिए कोई भी किसी गुड्स पर कोई टैक्स लग रहा है तो वो सब सबके सब इनडायरेक्ट टैक्सेस के अंदर आते हैं और उनको सबको मिलाकर क्या कर दिया गया है, जीएसटी कर दिया गया है। और इसका उल्लेख 279 ए जो आर्टिकल है वहां पर भी किया गया है, ठीक है। तो इनकम टैक्स डे जो है वो 24 जुलाई को मनाया जाता है। चलिए, CBDT central board of direct taxation जो है has celebrate 161st on 24th of July 2021, ठीक है। तो इस दिन क्या हुआ था कि sir James Wilson income tax was income tax जो है इसको सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया गया था इंडिया के अंदर 24 जुलाई 1980 को, ठीक है। तो आप लोग याद रखिएगा। अंतरिक्ष की यात्रा करने वाले भारत के पहले अंतरिक्ष टूरिस्ट जो है वो संतोष जॉर्ज कुलंगर बने हैं और इनका संबंध जो है वो कहां से है, वो है केरल से। देखिए, रिसेंटली आपको पता होगा कि न्यू शेपर्ड जो ब्लू ओरिजिन है, ब्लू ओरिजिन जो है अमेजन का, उसके साथ में क्या किया था, न्यू शेपर्ड जो विमान है उसने 10 मिनट की यात्रा की है स्पेस की, 10 मिनट की। और जबकि इससे पहले ही इससे पहले ही जो ब्रैंसन थे उन्होंने 90 मिनट की अंतरिक्ष यात्रा की थी और उनका जो था वर्जिन उनके प्लेन का नाम था, ठीक है, यूनिटी नाम था वैसे तो, वर्जिन उनकी कंपनी का नाम है। तो ये दो अंतरिक्ष यात्राएं यहाँ पर हो चुकी हैं। तो भारत के पहले अंतरिक्ष टूरिस्ट जो है वो संतोष जॉर्ज कुलंगर बने हैं और इनका संबंध जो है वो कहां से है, केरल से इनका संबंध है। According to a report by Times of India, 49 years old Santosh has travel to about 130 countries so far, ठीक है। चलिए बढ़ते हम लोग आगे। Who was the first person to reach in space, तो वो है यूरी गागरिन। वेलेंटाइना ट्रेस्कोवा जो है वो फर्स्ट वुमेन है जो कि स्पेस में गई थी। First Indian man Rakesh Sharma है। First Indian women Kalpana Chawla है। और जिन्होंने अंतरिक्ष में शादी कर ली है वो कौन है, यूरी मालेनजेंको जो हैं, इन्होंने अंतरिक्ष में शादी की थी। चलिए 24 जुलाई के बहुत ही बेहतरीन Current affairs को हम लोग रिवाइज कर लेते हैं। डिजिटल साथी बच्चों का सहारा फोन हमारा, ये जो योजना है हिमाचल प्रदेश की है। किस भारतीय संस्थान ने औद्योगिक पैमाने पर हाई स्ट्रेंथ टाइटेनियम जो अलॉय है इसको विकसित किया है, तो वो है डीआरडीओ। कांटेदार बैंगन जो है वो है वेलोर का, जिसको जीआई टैग दिया गया है। Rising free my Olympic journey जो है वो इम्तियाज अनीश की है। केरल राज्य का पहला बुक विलेज जो है वो पेरू पेरुमुकुलम को बनाया गया है।
फिर the stranger in the mirror जो है ये किसकी है? ये है राकेश ओम प्रकाश मेहरा डायरेक्टर है। 2032 ग्रीष्मकालीन समर ओलंपिक जो है और पैरा ओलंपिक ये ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन में होंगे। हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोरोना से अनाथ हुए बच्चों के लिए बाल सेवा योजना शुरू की है? तो वो है उत्तर प्रदेश सरकार। विश्वविद्यालय शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन OP Jindal global university Sonipat Haryana के अंदर किया गया है। हाल ही में किस व्यक्ति को भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का अतिरिक्त कार्यभार दिया गया है? तो अरमान गिरिधर जो है इनको दिया गया है। हैती के नए प्रधानमंत्री एरियल हेनरी बने हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बैडमिंटन खिलाड़ी टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने में असफल रहा है? तो सानिया नेहवाल है। BWF वर्ल्ड चैंपियनशिप जो है वो 2026 के अंदर इंडिया में होगी। महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर जो है वो बाला देवी को नामित किया गया है। अंतरिक्ष की यात्रा करने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति जो है वो वॉली फंकी बने हैं। विश्व का पहला खाड़ी देश कौन सा है जिसमें इजराइल इजराइल के अंदर दूतावास निर्मित किया है? तो वो है यूएई। तो ये हमारा Study Glows क्वेश्चन था। तो यूएई पहला खाड़ी देश बना है, गल्फ कंट्री बना है जिसने इजराइल के अंदर क्या किया है, एम्बेसी निर्मित की है। चलिए आज का Study Glows क्वेश्चन है कि माउंट शस्ता ज्वालामुखी जो है वो किस देश के अंदर स्थित है। आप लोगों को मुझे कमेंट सेक्शन में इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। चलिए आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, जो भी आप लोगों की क्वेरीज है वो मुझे पूछ सकते हैं। यदि आप लोग को स्पेशल लेक्चर चाहिए तो भी मुझे बता सकते हैं। लेकिन आज याद रखिएगा कि आप लोगों के लिए अपॉइंटमेंट्स का एक स्पेशल लेक्चर रहेगा कि 2021 के अंदर टॉप 50 जो अपॉइंटमेंट्स हैं वो कौन-कौन से हुए हैं, उनका लेक्चर आज हम लोग लेने वाले हैं। लेक्चर की pdf जो है वो आप लोगों को विद आंसर्स मिलेगी टेलीग्राम चैनल के ऊपर, और जो भी क्वेश्चन हम लोग करते हैं उसका क्विज अवेलेबल रहता है टेलीग्राम चैनल के ऊपर। तो अपॉइंटमेंट्स का क्विज जो है वो भी अवेलेबल रहेगा। ठीक है, ऐप आप लोग डाउनलोड कीजिएगा, बहुत ही बेहतरीन है। Study Glows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेके आता है। नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन Current affairs के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।